कार्प डीम नाम की कंपनी जल्द ही भारत में कैंसर से इलाज की दवाई विक्सित करने जा रही है कंपनी ने हाली में यूपी के इन्वेश्टर समिट में लखनों आकर इस करार को तरप्रदेश सरकार के साथ किया था अब ये प्रोजेक्ट धीरे धीरे एक्जिक्यूट होना शुरू हो चुका है कैंसर को डिटेक्ट करके इलाज करने की इस तकनीक में सबसे बड़ा फायदा ये भी है कि ये विशेस तकनीक से ना सिर्फ कैंसर को डिटेक्ट करने में आसानी होगी बलकि कैंसर के इलाज में देश एक नया कीरतिमान भी रचेगा आपको यह मालूम करके जब आपके सरी सारी दुनिया में जो कोरोना वाइरस हुआ था तो सब लोग बोल रहे हैं थे कोई एक शब लोग है एंटीबोडी तो एंटीबोडी क्या है एक यह वाई शेप का मॉल्यू क्यों है जो पीछे इमेज हा वो चला गया तो वो जो इमेज छोओं ने बचाया ये एंटीबोडी है вो अपनी सरी में श किर भी पी है वो हमने क्या मैं एक घीपीएस लगा दियां जैसे हम झीपाशं के तन्या मैंभीिग इंटीऑि सिरफ जाएगा कैंसर के बोलुकिल पर और पता क्या होएगा यहां हम एक लिंग है जो चेन वाला लिंग है वो चेन बनाके उसमें हम डालेंगे टॉक्सिक निटीरियल जिसे साइंस में कहते हैं पेलोडल वो एक जैसा होता है मैं समझ बता देटी हम के यह ऐसा बोन है जो हम में वो जाएगा सिरफ कैंसर के मोलकिल के पास वहां अदर गुज के बोम छोड़ देगा तो कैंसर बढ़ जाएगा और आजो बाजो जो ठीक सेल से उसको कोई नुक्शान नहीं पोझेगा और वो साइड इफेक्स होती है वो कम हो जाएगा तो जो यह कैमिस्ट्री है हमार यह एंटीबोडी से और यह छोटा नैनो मॉल्ट्यू है जो टॉक्सिक है कैंसर को किल करेगा यह चैन है कैमिस्ट्री और यह मेरा फॉलिक है फॉलिच्ट्र है इंडिया में बनाएंगे और जो चुहान का बाद पैटन्टिव टेपनोलोजी है यह टेपनोलोजी हम एंटी जीपियस नैविगेटर का है वो उनकी टेपनोलोजी यूएस में है हम तोनों निटके यह टेपनोलोजी हम इंडिया ले आंगे यूपी गोवर्मेंट के साथ पॉरोफ्र करके हमारे इच्छा है कि यह पैटन्ट हम ना वेस्ट को दे ना यूएस को दे हम देंगे यहां य क्या है